अस्सलाम वालेकुम my dear student, कैसे हैं आप लोग? आज हम बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक करने जा रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक फैक्टर्स जो कि Organic Reaction में इन्वॉल्व होते हैं, वो हम करेंगे। ये electronic factors basically reaction intermediate में भी इन्वॉल्व होते हैं, इसलिए मैंने सोचा कि रिएक्शन इंटरमीडिएट स्टार्ट करने से पहले हम सम इलेक्ट्रॉनिक फैक्टर्स कर लेते हैं जो कि Organic Reaction में इन्वॉल्व होते हैं। वो क्या इलेक्ट्रॉनिक फैक्टर्स हैं जो कि Organic Reaction में हिस्सा लेते हैं? वो हैं इंडक्टिव इफेक्ट, आपने नाम सुना होगा, दूसरा है रेजोनेंस इफेक्ट, तीसरा मेसोमेरिक इफेक्ट, चौथा इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट और पांचवा हाइपर कॉन्जुगेशन। ये पांच इंपॉर्टेंट इफेक्ट्स हैं जो कि किसी भी Organic Reaction में इन्वॉल्व होते हैं। अच्छा, याद रखिए कि ये तमाम के तमाम इफेक्ट पाई इलेक्ट्रॉन या सिग्मा इलेक्ट्रॉन की डिस्प्लेसमेंट की वजह से होते हैं या उनकी अनइक्वल शेयरिंग की वजह से होते हैं। पहला इफेक्ट जिसे हम इंडक्टिव इफेक्ट भी कहते हैं, इसमें आप देख सकते हैं कि अगर कार्बन के साथ कोई मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट या अभी कह लीजिए ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट ग्रुप अटैच्ड है या कम इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट अटैच्ड है, तो वो पोलैरिटी क्रिएट कर देगा। इस पोलैरिटी क्रिएट करने के नतीजे में कार्बन पे और उस अदर ग्रुप ऑफ एटम के ऊपर चार्ज क्रिएट हो जाएगा। अब ये अनइक्वल चार्ज एक इफेक्ट पैदा करता है जिसे हम कहते हैं इंडक्टिव इफेक्ट। आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ लिखा है कि अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ एक्स, एक्स से मुराद है कोई अदर देन कार्बन एटम, उसकी ज़्यादा होगी किसके मुकाबले में, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ कार्बन के मुकाबले में, तो इस तरह का चार्ज बन जाएगा। मीन्स कार्बन के ऊपर आएगा पॉजिटिव चार्ज और उस एलिमेंट के ऊपर आ जाएगा नेगेटिव चार्ज। इसके नतीजे में जो इफेक्ट पैदा होगा उसे हम कहेंगे माइनस आई इफेक्ट। इसी तरीके से अगर electronegativity of any other element other than carbon वो कम है किसके मुकाबले में, कार्बन के मुकाबले में, तो वो इस तरह का पोलैरिटी क्रिएट करेगा। मीन्स कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज और इस आ, कार्बन के जो अदर एलिमेंट है जो कि कार्बन के साथ बॉन्डेड है उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। इस तरीके से जो इफेक्ट पैदा होगा उसे हम कहेंगे प्लस आई इफेक्ट। अच्छा, ये जो इंडक्टिव इफेक्ट है वो डिस्टेंस डिपेंडेंट फेनोमेना है, यानी कार्बन के साथ जो लेस या more electronegative element group attached है वो तकरीबन अप टू थ्री कार्बन तक इस इफेक्ट को पैदा करता है या क्रिएट करता है। आइए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं।
जैसे मैंने यहाँ लिखा है कि कार्बन के साथ अगर ये कोई एक्स यानी मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट या ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट अटैच होगा तो जो कार्बन डायरेक्टली इस ग्रुप के साथ अटैच होगा उसके ऊपर ज़्यादा पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होगा। यहाँ एक से मुराद है ये ज़्यादा है। अच्छा, उसके बराबर वाला जो कार्बन होगा उसके ऊपर कम पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होगा। मैंने पार्शियल को दो दफ़ा लिखा, मीन्स पार्शियल पार्शियल। इसी तरीके से जो तीसरा कार्बन होगा उसके ऊपर और भी कम पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होगा पहले कार्बन के मुकाबले में, और ये चार्ज डिक्रीज होता चला जाता है। इसी तरीके से आप देख सकते हैं कि अगर कार्बन किसी लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के साथ अटैच्ड है तो कार्बन उस लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट का इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचेगा और इनके नतीजे में जो चार्ज क्रिएट होगा कार्बन के ऊपर पार्शियल नेगेटिव और उस एलिमेंट के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। अच्छा, जो कार्बन डायरेक्टली इस ग्रुप के साथ अटैच्ड है इस कार्बन के ऊपर ज़्यादा नेगेटिव चार्ज होगा, उसके बाद जो सेकंड कार्बन है इसके ऊपर कम पार्शियल नेगेटिव चार्ज होगा और उसके बाद जो तीसरा कार्बन है उसके ऊपर उससे भी कम पार्शियल नेगेटिव चार्ज क्रिएट होगा। इस तरह से ये फेनोमेना चलता रहता है। यहाँ मैंने लिखा भी है कि these relative inductive effects are measured with reference to the hydrogen as well और विद रेफरेंस टू कार्बन। अच्छा, यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल दिए मैंने कि ये ग्रुप अगर कार्बन के साथ अटैच्ड होंगे डायरेक्टली तो ये इंडक्टिव इफेक्ट पैदा करेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं कुछ एग्जाम्पल मैंने डिस्कस की हैं माइनस आई या माइनस इंडक्टिव इफेक्ट की। आप देख सकते हैं कि स्पेसिफिकली अगर कार्बन के साथ हैलोजन मींस फ्लोरीन अटैच्ड है तो फ्लोरीन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होता है। इस फ्लोरीन की वजह से पहले कार्बन के ऊपर ज़्यादा पार्शियल पॉजिटिव होगा, दूसरे पे कम और तीसरे पे उससे भी कम, जिसे मैंने यहाँ डिफाइन भी कर दिया है। कुछ और भी ऐसे एलिमेंट हैं जो कि माइनस आई इफेक्ट पैदा करते हैं, वो कौन कौन से हैं? वो नाइट्रो ग्रुप भी हो सकता है, यानी नाइट्रो ग्रुप अगर कार्बन के साथ डायरेक्टली अटैच्ड होगा तो एक वो नाइट्रो माइनस आई इफेक्ट भी पैदा करेगा। अगर साइनो ग्रुप डायरेक्टली कार्बन के साथ अटैच्ड होगा तो वो माइनस आई इफेक्ट पैदा करेगा। कार्बोक्सी ग्रुप भी है, एस्टर भी है और अराइलोक्सी भी है। आप ये चीज़ गौर कीजिए कि इंडक्टिव इफेक्ट में अनईक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन की वजह से सिग्मा बॉन्ड के अंदर डिसबैलेंस हो रहा है। ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, क्योंकि आगे चल के आप देखेंगे कि किसी कार्बन के साथ नाइट्रो ग्रुप है तो उसमें कोई और इफेक्ट भी पैदा हो रहा है, जबकि मैं यहाँ क्या डिफाइन कर रहा हूँ कि कार्बन के साथ जो हेट्रो ग्रुप अटैच्ड है वो अनईक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन की वजह से सिग्मा बॉन्ड को डिस्प्लेस कर रहा है, इसमें जो है थोड़ा सा पोलैरिटी क्रिएट कर रहा है।
अच्छा, प्लस आई इफेक्ट की एग्जांपल मैं सिर्फ डिफाइन कर रहा हूँ कि अगर कम इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट अटैच्ड होगा तो वो बेसिकली कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज और उस एटम के ऊपर या उस ग्रुप ऑफ एटम के ऊपर पॉजिटिव चार्ज क्रिएट कर देगा। वो किस वजह से होगा? क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग या इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप साथ में अटैच्ड है। आइए दूसरा इफेक्ट देखते हैं जो कि इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट की एग्जाम्पल है, जिसे हम कहते हैं रेजोनेंस इफेक्ट। अच्छा, रेजोनेंस इफेक्ट कब होता है? ये होता है जब आपके पास कॉन्जुगेटेड सिस्टम मौजूद हो। अब कॉन्जुगेटेड सिस्टम से क्या मुराद है? आपके पास अल्टरनेट डबल बॉन्ड मौजूद हो, यानी एक डबल बॉन्ड फिर सिंगल बॉन्ड फिर एक डबल बॉन्ड फिर एक सिंगल बॉन्ड फिर एक डबल बॉन्ड और एक सिंगल बॉन्ड, इस तरह का कोई सिस्टम हो तो वहां भी रेजोनेंस के चांसेस होते हैं, ठीक है। या कहीं से कोई इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट हो लेकिन वो अल्टरनेट हो, अल्टरनेट मूवमेंट या कॉन्जुगेशन या डबल बॉन्ड की वजह से जो इफेक्ट होता है हम रेजोनेंस भी कहते हैं। इसकी बेस्ट एग्जांपल मैं आपको दूंगा बेंजीन की। आपने देखा ही होगा बेंजीन में अल्टरनेट डबल बॉन्ड मौजूद होता है और ये डबल बॉन्ड कंटिन्यूसली मूव करते हैं। इनके मूवमेंट के नतीजे में समटाइम हम एक सर्कल सा बना देते हैं, एक ये शो करता है कि ये डबल बॉन्ड कंटिन्यूसली मूव कर रहे हैं। अच्छा, अब रेजोनेंस में हम कुछ और एग्जाम्पल भी देखते हैं, जिसमें फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे एक चार्ज स्पीशी ली है, लेकिन ये है कार्बन की। आप देख सकते हैं कि ये डबल बॉन्ड इस चार्ज स्पीशी यानी पॉजिटिव कार्बन को इलेक्ट्रॉन दे रहा है और एक रेजोनेंस स्ट्रक्चर पैदा कर रहा है। रेजोनेंस स्ट्रक्चर को हम डबल हेडेड एरो से इस तरह से लिखते हैं और वापस ये अगर डबल बॉन्ड यहाँ मूव करेगा तो ये आपको दोबारा मिल जाएगा। तो this is one of the resonating form. यहाँ मैंने एग्जाम्पल दी है कि अगर आपके पास कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता तो वो भी इस तरीके से मूव कर सकते हैं। ये इलेक्ट्रॉन नेगेटिव यहाँ जाएगा, ये पाई बॉन्ड यहाँ के इस कार्बन के ऊपर आके नेगेटिव चार्ज क्रिएट कर देंगे। या हम ये कह सकते हैं कि ये नेगेटिव चार्ज वापस आएगा और ये इस कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज क्रिएट करेंगे, वाइस वर्सा। तो these are some of the resonating form. अब इसमें इन दोनों एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं कि सिर्फ और सिर्फ कार्बन इन्वॉल्व है। कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं हम रेजोनेंस की। जैसे ये पहली एग्जाम्पल है जिसमें ये कार्बन या कुछ नहीं तो कार्बन होगा और ये पॉजिटिव चार्ज है। अगर हम आपसे कहें कि इसका रेजोनेंस फॉर्म बनाइए तो क्या हो सकता है? डेफिनेटली इलेक्ट्रॉन जो रेजोनेट करेंगे वो हाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी से लो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की तरफ मूव करेंगे। It means कि ये पाई इलेक्ट्रॉन यहाँ जाएगा और ये चार्ज इस कार्बन के ऊपर आ जाएगा, वाइस वर्सा। एक और एग्जाम्पल देखते हैं इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशी की। अब यहाँ नेगेटिव चार्ज है, या ये नेगेटिव चार्ज या तो यहाँ मूव करवाइए, ये यहाँ मूव कराइए, जहां भी मूव करेगा तो यहाँ डबल बॉन्ड बन जाएगा। इसके बाद ये पाई बॉन्ड टूट के इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज जनरेट कर देगा, वाइस वर्सा।
अच्छा, इस एग्जाम्पल में आपके पास आप देख सकते हैं कि नाइट्रो ग्रुप अटैच्ड है। नाइट्रो में N oxygen N double bond oxygen मौजूद है। अब ऑक्सीजन नाइट्रोजन से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है। अभी क्या होगा, ये इस रिंग से इलेक्ट्रॉन खींचेंगे तो क्या होगा, ये पाई इलेक्ट्रॉन यहाँ मूव करेगा, इस तरीके से इस रिंग के अंदर इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी जाएगी। डेफिनेटली ये भी रेजोनेंस की एक एग्जाम्पल है। अच्छा, यहाँ पर मिथॉक्सी की मैंने एग्जाम्पल दी है जो कि बेंजीन के साथ अटैच्ड है। अब ऑक्सीजन के ऊपर ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन खींचेगा नहीं बल्कि रिंग को देगा, इस तरीके से रेजोनेंस पैदा हो जाएगा। यहाँ मैंने एक, एक, एक और एग्जाम्पल दी है, इसमें कोई बेंजीन रिंग इन्वॉल्व नहीं है, जस्ट नाइट्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन है, ये यहाँ मूव करेगा तो ये पाई बॉन्ड टूट के इस नाइट्रोजन पर आ जाएगा और ये पॉजिटिव चार्ज यहाँ आ जाएगा। इस तरह से इनके दरमियान में रेजोनेंस पैदा होगा। ये सम एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं कि पहली और दूसरी एग्जाम्पल में जो रेजोनेंस है वो कार्बन के दरमियान में है, क्योंकि यहाँ पर भी कार्बन यहाँ भी कार्बन है। जबकि तीसरी, चौथी और पांचवी में जो रेजोनेंस इन्वॉल्व है उनमें कॉन्जुगेशन तो हो रही है, डबल बॉन्ड भी मूव कर रहा है, लेकिन कार्बन की इन्वॉल्वमेंट इतनी नहीं है, हेटेरो एटम के इलेक्ट्रॉन ज़्यादा मूव कर रहे हैं। तो इस तरह का जो इफेक्ट होता है वो जो कि थ्रू रेजोनेंस हो रहा है उसे हम रेजोनेंस इफेक्ट नहीं कहेंगे, उसे हम कहेंगे मेसोमेरिक इफेक्ट। मैं आगे जाके आपको डिफाइन करूंगा। अच्छा, ये पिछले एग्जाम्पल को मजीद मैंने एरो के साथ डिफाइन किया है कि किस तरह से इलेक्ट्रॉन मूव करेंगे, यानी ये इलेक्ट्रॉन यहाँ मूव होगा, ये पाई नेगेटिव चार्ज यहाँ मूव होगा तो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ मूव हो जाएगा, इसमें ये डबल बॉन्ड टूटेगा तो रिंग से इलेक्ट्रॉन खींचेगा, ये मिथॉक्सी इलेक्ट्रॉन देगा तो नेगेटिव चार्ज यहाँ आ जाएगा, ये पाई इलेक्ट्रॉन यहाँ मूव करेगा, तो इस तरीके से ये रेजोनेटिंग, रेजोनेटिंग फॉर्म मैंने यहाँ बनाई। अब देखते हैं मेसोमेरिक इफेक्ट। मेसोमेरिक इफेक्ट जिसे मैंने बताया आपको, ये वेरी सिमिलर है। कुछ लोग तो यही कंसीडर करते हैं कि mesomeric effect basically resonating effect ही है, बहुत ही माइनर साइज में डिफरेंस है। मैंने आपको जैसे कहा कि मैं कुछ एग्जांपल यहाँ आपको दिखाता हूँ, आप देखिए फिर इनको डिटेल से डिस्कस करेंगे। आप यहाँ देख सकते हैं कि इस एग्जाम्पल में ये कार्बन, कार्बन डबल बॉन्ड, फिर ये कार्बन, कार्बन डबल बॉन्ड और ये नाइट्रो ग्रुप है। ये एक रेजोनेटिंग फॉर्म बना रहा है। क्या हो सकता है कि ये nitro group definitely more electronegative है, तो ये इलेक्ट्रॉन यूं खींचेगा, ये यहाँ से खींचेगा, ये basically rest of the molecule से इलेक्ट्रॉन विथड्रॉ करेगा। इलेक्ट्रॉन विथड्रॉ करने के नतीजे में रेजोनेंस होगा। अब वो कौन सा रेजोनेंस होगा वो अभी आपको बताते हैं। इस तरीके से यहाँ भी बेसिकली रेजोनेंस है, ऑक्सीजन के ऊपर इलेक्ट्रॉन मौजूद हैं। अब ये इलेक्ट्रॉन बेसिकली क्या होगा, ये इस रेस्ट ऑफ द मॉलिक्यूल को देगा, ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग इफेक्ट पैदा कर रहा है। जबकि यहाँ पे आपके पास सिर्फ और सिर्फ carbon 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 double bond है अल्टरनेट, कोई दूसरा ग्रुप मौजूद नहीं है। अब हम तीनों एग्जाम्पल को किस तरह से डिफाइन करेंगे आप यहाँ देख सकते हैं। ये पहले एग्जाम्पल में जो नाइट्रो ग्रुप था वो इलेक्ट्रॉन विथड्रा कर रहा है रेस्ट ऑफ द मॉलिक्यूल से।
अब ये जो रेजोनेंस हो रहा है बेसिकली डेफिनेटली ये थ्रू रेजोनेंस है, लेकिन ये जो रेजोनेंस है इसे हम कहेंगे due to electron withdrawing group, और ये एक इफेक्ट पैदा करेगा जिसे हम कहेंगे प्लस मेसोमेरिक इफेक्ट। रेजोनेंस मौजूद है लेकिन ड्यू टू हेटेरो ग्रुप। अच्छा, यहाँ भी आपके पास एक इलेक्ट्रॉन, अ, रिलीजिंग ग्रुप मौजूद है जो कि रेजोनेंस क्रिएट कर रहा है। वो इलेक्ट्रॉन अपने इस रेस्ट ऑफ द मॉलिक्यूल को दे रहा है, लेकिन ये कार्बन नहीं है, कार्बन के अलावा है। रेजोनेंस हो रहा है लेकिन अदर देन कार्बन, इसी वजह से इसको भी हम कहेंगे मेसोमेरिक इफेक्ट। अब ये इलेक्ट्रॉन दे रहा है तो इस ग्रुप के ऊपर आएगा पॉजिटिव चार्ज, इसीलिए हम इसको कहते हैं electro, अ, मेसोमेरिक एम प्लस इफेक्ट। अच्छा, ये प्योर एग्जाम्पल है मेसोमेरिक इफेक्ट की। यहाँ आप देख सकते हैं कि simple delocalisation of pi electron है, इसी वजह से इसे हम रेजोनेंस इफेक्ट कहेंगे। अच्छा, हम मजीद डिफाइन कर लेते हैं मेसोमेरिक इफेक्ट को कुछ एग्जाम्पल के साथ, ताकि आप लोगों को अच्छी तरीके से क्लियर हो जाए कि बेसिकली मेसोमेरिक इफेक्ट है क्या, या एम प्लस या एम माइनस अगर रिंग में इन्वॉल्व होगा तो किस तरीके से होगा, वो भी देखेंगे। जैसे मैंने कहा कि, अ, मेसोमेरिक इफेक्ट या एम माइनस इफेक्ट के अंदर क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स मूव करते हैं away from the rest of the molecule towards the electronegative element और इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप। इसी वजह से इस इफेक्ट को एम माइनस इफेक्ट कहा जाता है। जैसे कि यहाँ देख सकते हैं कि कार्बोनिल ग्रुप यहाँ से इलेक्ट्रॉन विथड्रा कर रहा है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज क्रिएट करेगा और इस ग्रुप के ऊपर नेगेटिव चार्ज, इसलिए इसको एम माइनस इफेक्ट कहा जाता है। अच्छा, ऐसे ग्रुप जो कि कॉन्जुगेशन में इन्वॉल्व हों और रेजोनेंस पैदा कर रहे हैं, वो कौन-कौन से हो सकते हैं? वो कार्बोनिल, साइनो, नाइट्रो ग्रुप हो सकते हैं, जो कि बेसिकली एम माइनस इफेक्ट देते हैं। रिंग में किस तरीके से एम माइनस, अ, या नेगेटिव मेसोमेरिक इफेक्ट पैदा होगा, आप देख सकते हैं कि अगर बेंजीन रिंग के साथ कोई इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप अटैच्ड होगा तो वो रिंग से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को अपनी तरफ खींचेगा, विथड्रा करेगा। इस वजह से वो इस ग्रुप के साथ जो नेक्स्ट कार्बन होता है उसे हम कहते हैं आर्थो कार्बन, वहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम कर देगा। इसी तरीके से आप तीसरे स्ट्रक्चर में देख सकते हैं कि यहाँ भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो गई और चौथे स्ट्रक्चर में भी आप देख सकते हैं कि यहाँ भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो गई। तो ये आर्थो और पैरा पोजीशन के ऊपर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम कर देता है अगर इलेक्ट्रॉन विथड्राइंग ग्रुप अटैच्ड होगा। अब इस इफेक्ट को हम कहते हैं माइनस मेसोमेरिक इफेक्ट।
इसी तरीके से अगर कोई इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग या electron releasing group benzene ring के साथ अटैच होगा तो वो रिंग को इलेक्ट्रॉन देगा। रिंग को इलेक्ट्रॉन देने के नतीजे में आर्थो और पैरा पोजीशन के ऊपर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाएगी, ठीक है ना। तो इस तरीके से जो इफेक्ट पैदा होगा उसको हम कहेंगे plus M mesomeric effect, effect in, um, aromatic ring system. अच्छा, कुछ एग्जाम्पल जो कि बेंजीन रिंग के साथ अगर डायरेक्टली अटैच्ड हों और वो प्लस एम मेसोमेरिक इफेक्ट देंगे, वो कौन-कौन से हो सकते हैं? वो अल्कोहल हो सकता है, वो ईथर है, वो एस्टर ग्रुप, अमाइन और अमाइड ग्रुप हो सकते हैं। चौथा इफेक्ट अनकॉमन है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन आना चाहिए, वो कहलाता है इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट। अच्छा, इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट क्या है कि जब किसी भी अनसेचुरेटेड सिस्टम में जहां कॉन्जुगेशन मौजूद है वो अटैक करता है किसी रिएजेंट के साथ। अब रिएजेंट वो न्यूक्लियोफाइल भी हो सकता है, वो इलेक्ट्रोफाइल भी हो सकता है। तो अटैक के बाद एक टेम्परेरी चार्ज क्रिएट होता है जो कि रिवर्सिबल होता है। इस इफेक्ट को हम कहते हैं इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट। एग्जाम्पल देखिए कि फॉर एग्जाम्पल ये अल्कीन है, उसको प्रोटॉन से अटैक करवाया गया। प्रोटॉन क्या है? बेसिकली इलेक्ट्रोफाइल है। तो इसके नतीजे में ये आपको एक इंटरमीडिएट मिलेगा, एक कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज क्रिएट हो जाएगा, ठीक है ना, और ये टेम्परेरी होगा। इसी वजह से इस इफेक्ट को कहा जाएगा जो कि इस प्रोटॉन की एडिशन के नतीजे में पैदा हुआ है, पॉजिटिव इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट। आप सेकंड एग्जाम्पल में देख सकते हैं कि साइनो ग्रुप है, ये न्यूक्लियोफाइल है, जब ये अटैक करता है कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड पे तो एक कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज क्रिएट कर देगा, ठीक है ना। <coughs> अब इस नेगेटिव चार्ज जो कि टेम्परेरी होगा उसे हम कहेंगे नेगेटिव इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट, ठीक है। अच्छा, पांचवा हमारा जो इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो कहलाता है हाइपर कॉन्जुगेशन। अच्छा, हाइपर कॉन्जुगेशन को बेसिकली हम कह सकते हैं कि सिग्मा इलेक्ट्रॉन जो कि सी एच में मौजूद होते हैं, कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड में मौजूद होते हैं, किसी भी अल्काइल ग्रुप में बेसिकली कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड तो होते हैं ना। अब ये कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड कब बनते हैं? ये बेसिकली सिग्मा बॉन्ड होते हैं। ये सिग्मा बॉन्ड बेसिकली किसी एम्प्टी ऑर्बिटल के साथ अगर अटैच्ड हैं, जो कि empty orbital could be alkene, could be carbocation. अब एम्प्टी ऑर्बिटल अगर स्टेबलाइज होता है इन सी एच बॉन्ड की वजह से, तो इस इफेक्ट को हम कहते हैं हाइपर कॉन्जुगेशन। किसी भी मॉलिक्यूल में जितने ज्यादा सी एच बॉन्ड होंगे या जितने ज्यादा अल्काइल ग्रुप होंगे, उसमें उतनी ज्यादा हाइपर कॉन्जुगेशन मौजूद होगी और वो उतना ही ज्यादा स्टेबल मॉलिक्यूल होगा। अच्छा, हाइपर कॉन्जुगेशन को हम नो बॉन्ड रेजोनेंस भी कहते हैं और इसे sometime sigma two p orbital resonance भी कहा जाता है।
आइए अब देखते हैं कि हाइपर कॉन्जुगेशन किस तरह से रिएक्शन इंटरमीडिएट में इन्वॉल्व होता है। कुछ एग्जांपल मैंने यहाँ डिस्कस की हैं, जैसे हाइपर कॉन्जुगेशन कार्बोकेटाइन को स्टेबलाइज किस तरह से कर, करता है, <coughs> hyper conjugation free radical alkene या कार्बोनाइन की स्टेबिलिटी को किस तरह से डिफाइन करता है। अच्छा, यहाँ देखिए, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि हाइपर कॉन्जुगेशन कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी में किस तरह का किरदार अदा करेगा। यहाँ आप देख सकते हैं कि ये कार्बोकेटाइन है। अब कार्बोकेटाइन क्यों है? क्योंकि इसके साथ कोई ऐसा ग्रुप होगा जो इलेक्ट्रॉन लेके चला गया। अब इस कार्बन के पास एक एम्प्टी पी ऑर्बिटल है, इसके पास इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी है। अब ये कार्बन, जैसे मैंने यहाँ एग्जांपल ये इथाइल कैटाइन की, ये साथ में क्या है, मिथाइल ग्रुप है। अब ये मिथाइल के पास तीन सी एच बॉन्ड है, वन सी एच बॉन्ड, दूसरा सी एच बॉन्ड और तीसरा सी एच बॉन्ड, और तमाम C H bond basically sharing of two electron से बनते हैं। अब ये सी एच बॉन्ड, ये सिग्मा बॉन्ड भी बेसिकली इसको इलेक्ट्रॉन दे रहा होगा, स्टेबलाइज कर रहा होगा, ये सी एच बॉन्ड भी इसको दे रहा होगा इलेक्ट्रॉन, और ये सी एच बॉन्ड भी इस एम्प्टी पी ऑर्बिटल को इलेक्ट्रॉन दे रहा होगा स्टेबलाइज करने के लिए। अब आप खुद इमेजिन कर सकते हैं, जितने ज्यादा सी एच बॉन्ड किसी भी कार्बोकेटाइन के सराउंडिंग में होंगे वो उतना ही ज्यादा स्टेबल होगा। इसी वजह से हम ये कह सकते हैं कि अगर आपके पास कोई होता थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन, क्योंकि इसके तीन तरफ मिथाइल ग्रुप है, वो ज़्यादा स्टेबल होगा, क्योंकि इसमें एक मिथाइल में तीन सी एच बॉन्ड हैं, तो three C H, three methyl में कितने हो जाएंगे, nine C H bond. Nine C H bond इस कार्बोकेटाइन को स्टेबलाइज कर रहे हैं थ्रू हाइपर कॉन्जुगेशन। यहाँ आपके पास सेकंड कार्बोकेटाइन है, यहाँ आपके, आपके पास दो मिथाइल है, ये लेस स्टेबल है as compare to three carbocation, और सबसे लीस्ट स्टेबल होता है मिथाइल कार्बोकेटाइन, क्योंकि इसकी सराउंडिंग में कोई अल्काइल ग्रुप मौजूद नहीं होता। अच्छा, अब देखिए हम आगे केस देखते हैं कि अगर आपके पास कोई फ्री रेडिकल होता है तो वो हाइपर कंजुगेशन की वजह से किस तरह से स्टेबलाइज अपने आप को करता है। फ्री रेडिकल भी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशी होते हैं। क्यों? क्योंकि फ्री रेडिकल के पास भी एक इलेक्ट्रॉन कम है इस कार्बन के पास। अब इसके पास भी सराउंडिंग में जितने ज्यादा सी एच एस या मिथाइल ग्रुप या अल्काइल ग्रुप होंगे उतना ही ज्यादा स्टेबल होगा। देखिए यहाँ मैंने तोड़ के लिखा है कि अगर ये सी एच और ये carbon carbon through radical double bond बना लें तो इनके दरमियान में एक नो बॉन्ड रेजोनेंस बन जाएगा और ये इस रेडिकल को स्टेबलाइज कर रहे हैं। इसी तरीके से ये सी एच भी कर सकता है और ये सी एच भी कर सकता है, तो थ्री सी एच बॉन्ड इस कार्बन रेडिकल को स्टेबलाइज कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ नीचे आपको एग्जाम्पल भी दी है, देखें ये एक रेडिकल है जिसके तीन तरफ मिथाइल ग्रुप है, तो नाइन हाइपर कॉन्जुगेशन हाइड्रोजन मौजूद हैं जो कि इसको स्टेबलाइज कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आपके पास कोई टू डिग्री रेडिकल मौजूद है जिसके साथ दो मिथाइल ग्रुप हैं तो उसके पास सिक्स हाइपर कॉन्जुगेशन हाइड्रोजन मौजूद होंगे, उसको स्टेबलाइज कर देंगे। और इसी तरह आपके पास अगर इथाइल होगा तो उसके बाद तीन हाइपर कॉन्जुगेशन हाइड्रोजन मौजूद हैं और मिथाइल सबसे लीस्ट स्टेबल रेडिकल है क्योंकि उसके पास कोई हाइपर कॉन्जुगेशन में सी एच बॉन्ड मौजूद नहीं है। ठीक है, ये इसका स्टेबिलिटी ऑर्डर भी हो जाता है फ्री रेडिकल का in term of hyper conjugation. अच्छा, अल्कीन्स भी हाइपर कॉन्जुगेशन के थ्रू स्टेबलाइज या स्टेबिलिटी ऑर्डर को डिफाइन किया जा सकता है। हम ये जनरल कह सकते हैं कि most substituted alkene would be more stable because of hyper conjugation. यहाँ आप देख सकते हैं कि अगर आपसे कहा जाए कि ये एक अल्कीन है, प्रोपीन है, अब इस प्रोपीन के एक तरफ मिथाइल और यहाँ कुछ नहीं है, तो ये मिथाइल के तीन हाइड्रोजन इस अल्कीन को स्टेबलाइज कर रहे हैं through three resonating structure of hyper conjugation. देखें, पहले ये बॉन्ड टूटा आपका, ठीक है, इस बॉन्ड के टूटने के नतीजे में ये डबल बॉन्ड बना, एच प्लस आ गया, नो बॉन्ड रेजोनेंस। फिर आपका ये बॉन्ड टूटा, ये बॉन्ड टूटा, यहाँ पे आपके नेगेटिव चार्ज, फिर आपका ये बॉन्ड टूटा और ये डबल बॉन्ड और नेगेटिव चार्ज। इस तरह से आपके तीन हाइपर कॉन्जुगेशन स्ट्रक्चर बन गए। अब नीचे मैंने कुछ एग्जाम्पल लिखी है। एक आपके पास वन ब्यूटीन है जो कि मोनो सब्सटीट्यूटेड है और एक आपके पास टू ब्यूटीन है जो कि डाई सब्सटीट्यूटेड है। अब इस मोनो सब्सटीट्यूटेड में you have just C H two और यहाँ डाई सब्सटीट्यूटेड में you have two C H three. अब यहाँ टू सी एच थ्री होने की वजह से एक सी एच थ्री का मतलब है थ्री सी एच बॉन्ड, तो यहाँ पे सिक्स सी एच बॉन्ड या सिक्स हाइड्रोजन मौजूद है, जबकि यहाँ दो हाइड्रोजन मौजूद हैं जो कि इस डबल बॉन्ड को स्टेबलाइज कर रहे हैं। इसके दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे, इसके सिक्स रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे इस तरह से। इसी वजह से ये ज्यादा स्टेबल अल्कीन होगा। अच्छा, अब देखिए कार्बेनाइन किस तरह से हाइपर कंजुगेशन में की वजह से स्टेबलाइज होते हैं। इनका केस रिवर्स है when we compare carbanion with carbocation, फिर रेडिकल और अल्कीन। अब देखिए कार्बेनाइन है क्या? कार्बेनाइन बेसिकली इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज है, यानी कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, इसका ऑर्बिटल फुल है, sp3 carbon मौजूद है, दोनों इलेक्ट्रॉन मौजूद है, इसको इलेक्ट्रॉन की जरूरत नहीं है। अब देखिए हाइपर कॉन्जुगेशन में क्या होता है कि किसी भी कार्बन के सराउंडिंग में जितने ज्यादा सी एच एस या हाइड्रोजन मौजूद होंगे या सिग्मा बॉन्ड मौजूद होंगे, वो उसको इलेक्ट्रॉन देंगे और उसको स्टेबलाइज करेंगे। लेकिन कार्बन आयन के अंदर तो इलेक्ट्रॉन के पास इसके पास मौजूद है, इसको इलेक्ट्रॉन की जरूरत नहीं। अब आप खुद इमेजिन कर सकते हैं कि जितने ज्यादा सी एच एस मौजूद होंगे उतना ही अनस्टेबल कार्बेनाइन होगा। इसी वजह से टर्शरी कार्बेनाइन ज्यादा स्टेबल नहीं होता, इट इज लीस्ट स्टेबल, क्योंकि तीनों तरह से इसको इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं और वो इस कार्बेनाइन के ऊपर नेगेटिव चार्ज को अनस्टेबल कर रहे हैं।
और इसी वजह से जो सबसे ज़्यादा स्टेबल कार्बेनाइन होता है वो मिथाइल कार्बेनाइन होता है, क्योंकि इसे कहीं से भी इलेक्ट्रॉन नहीं मिलते, ये स्टेबल कंडीशन में होता है। ये था हमारा आज का टॉपिक कार्बेनाइन का। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम हम कुछ मजीद इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ डिस्कस करेंगे। जब तक के लिए सी यू.